स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. और आज तीन मुद्दे आपके सामने आए। मुद्दा नंबर एक, Modi का Iron Grip. जी हां, चाहे भारतीय न्याय संहिता के जरिए पत्रकारों पर अंकुश लगाना, उन पर दबाव डालना, चाहे चुनाव आयोग से चीफ जस्टिस ऑफ India को बाहर निकालना, चाहे Data Protection Bill के जरिए पत्रकारों पर दबिश। और यह ना भूलें, सरकार के एक सलाहकार हैं बिबेक देबरॉय, वो तो संविधान को ही बदल देना चाहते हैं। मुद्दा नंबर दो हमारे सामने होगा प्रधानमंत्री Narendra Modi का लाल किले में भाषण और संसद में अविश्वास प्रस्ताव के दौरान उनका दिया गया वक्तव्य, उसको लेकर सवाल किए जा रहे हैं। और मुद्दा नंबर तीन, सरकारी agency controller and Auditor General ने भ्रष्टाचार को लेकर Modi सरकार को एक्सपोज कर दिया है। कहा गया ना खाऊंगा ना खाने दूंगा का नारा। मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे आज के जो बड़े मुद्दे से, और वो बड़ा मुद्दा है कि किस तरह से Modi सरकार तमाम जगहों को अपने गिरफ्त में रखना चाहती है। एक साल से कम का वक्त रह गया है चुनावों में, और चाहे चुनाव आयोग पर कंट्रोल करना हो, चाहे Data Protection Bill के जरिए RTI यानी सूचना के अधिकार को कमजोर करना हो, या फिर भारतीय न्याय संहिता की जो पेशकश है सरकार के जरिए, जो बहुत खतरनाक उसमें कई आयाम हैं, उसकी भी हम चर्चा करेंगे। मगर क्या है इस खबर का पंच, शुरुआत करना चाहेंगे हम Urmilesh जी के साथ।
अभिसार, मैं समझता हूँ कि जिस तरह हमारी सरकार तरह तरह के संशोधन सुधार कानून पेश कर रही है और पहले के कानूनों में फेरबदल कर रही है, उससे लगता है कि लोकतांत्रिक ढांचे को पूरी तरह खत्म करके और एक राजा, एक जैसे लगता है किंगडम बनाने की कोशिश हो रही है लोकतंत्र को नेस्तनाबूद करने की।
भाषा, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
अभिसार, एक चीज दिखाई दे रही है कि Modi जी को अपने नाम से बेतरह प्यार है। वे चाहते हैं कि हर पत्थर पे, हर इमारत पे उनका नाम खुदा हो। वो दरअसल भारतीय लोकतंत्र को हाईजैक करके एक मोदीमय लोकतंत्र में तब्दील करना चाहते हैं। इसकी शुरुआत हो गई है। तमाम जो संस्थाएं हैं, सारी संस्थाएं एक तरह से हाईजैक है Modi जी के राज में। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि मकसद साफ है, पारदर्शिता को खत्म कर दिया जाए, एक दीवार खड़ी कर दी जाए लोगों की जिज्ञासाओं और सरकार के बीच में। और इसीलिए मैंने इन तमाम मुद्दों को एक ही, जिसे कहते हैं शीर्षक के अंतर्गत समाहित किया है, क्योंकि मुद्दा है पारदर्शिता खत्म करना।
भारतीय न्याय संहिता की बात करें यहाँ पर Urmilesh जी, तो मैं कोट करना चाहूँगा सेक्शन, प्रस्तावित सेक्शन 150 को, और इसकी भाषा बहुत खतरनाक है। It states, whoever by words either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards the government established by law shall be punished by imprisonment for life. यानी कि जो सरकार सत्ता में है, अगर आप उनके खिलाफ आ, लोगों में असंतोष पैदा करेंगे तो आपको जिंदगी भर जेल में रहना पड़ेगा, आजीवन कारावास। ये 1947 से पहले का भारत नहीं है। मतलब कितने दशकों पीछे ये सरकार ले जाना चाहती है।
अभिसार, जब राज्यसभा में माननीय गृह मंत्री इस बिल को पेश कर रहे थे तो उन्होंने अपने भाषण की जो प्रस्तावना थी उसमें कहा कि भारत एक अद्भुत घटना का गवाह बन रहा है आज। हो सकता है कि ये शब्द पूरी तरह उनके ना हो, लेकिन उनका कहना यही था इसी तरह का कि अंग्रेजों के जमाने में जो कानून हमको हमारे ऊपर इंपोज किए गए उसको हम बिल्कुल खत्म करने जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम पूरी न्याय व्यवस्था को, सीआरपीसी को और इंडियन पिनल कोड को उसको इंडियनाइज कर रहे हैं, उसका भारतीयकरण कर रहे हैं।
हम्म। नहीं, संघीकरण तो नहीं कर रहे हैं, आरएसएस करण तो नहीं कर रहे हैं।
<laughs> तो उनका यह कहना था कि इसका भारतीयकरण कर रहे हैं और हम इसकी क्रुएलिटी जो थी इंडियंस के खिलाफ उसका सफाया कर रहे हैं, हम न्याय संगत बना रहे हैं। लेकिन 124 ए को सामने रखिए, जिसमें राजद्रोह की व्यवस्था है, उसको लोग देशद्रोह कहते हैं, जो गलत है, राजद्रोह शब्द है।
हम्म हम्म हम्म
तो राजद्रोह के कानून को, उस प्रावधान को 124 ए में वो आता है, उसको रिप्लेस करता है वो प्रावधान जिसका आपने हवाला दिया 150।
हम्म। अभी ज़िक्र किया है, बिल्कुल। और वो कितना खतरनाक है उसके प्रावधान।
वह 124 ए का बाप है।
हम्म।
इस शब्द के लिए मुझे माफ कीजिएगा, और वैसे भी कोई बुरा शब्द नहीं है।
हाँ। हाँ।
तो एक सौ चौ हाँ पिताश्री, हाँ एक
पिताश्री कह सकते हैं, वो ज्यादा संस्कारी लगता।
और क्योंकि अभी Urmilesh जी एक चीज आपने कहा कि भारतीयकरण कर रहे हैं, दरअसल वो हिंदीकरण है,
सौ एक सौ चौबीस ए, हाँ। जी,
हम्म।
क्योंकि एक चीज जरूर याद रखनी चाहिए कि भारत में अनगिनत भाषाएँ हैं
या
हम्म।
और ये सारा का सारा डिजाइन ऐसा है जैसे संस्कृत और हिंदी, उसके
हम्म।
इसका सवाल,
बियॉन्ड भारत है नहीं, और पूरा
बिल्कुल।
इस पर सवाल उठा है, इस पर
भारत
हाँ।
सवाल भी उठा है
सवाल उठा है बहुत बड़ा।
हाँ।
जी।
साउथ से। तो लेकिन 124 ए के मुकाबले मेरा ये मानना है, क्योंकि मैंने पढ़ा है ठीक से, जो 125 के सारे प्रावधान, 150 के प्रावधान है, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है।
हम्म। हाँ। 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 हम्म।
और आपको बताएँ कि अभी तो जो लोग 124 ए के तहत गिरफ्तार होते हैं, यूएपीए के तहत गिरफ्तार होते हैं, उनमें आपको ठोस बात कहनी पड़ती है कि यूएपीए में क्यों आपने गिरफ्तार कर लिया, आपने 124 ए क्यों लगा दी, और कई बार जमानत मिल जाती है, उनको रिहा कर दिया जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
150 में जिसको लिया जाएगा अंदर उसको छूटने का कोई उम्मीद नहीं, क्योंकि इतनी माइन्यूट डिटेल्स हैं, इतने छोटे छोटे मसले हैं कि मैं तो समझता हूं कि पार्क में बैठा हुआ कोई आदमी अगर सरकार के खिलाफ बोल रहा है और वो अभी रिपोर्ट हो गया तो उस पर भी आपको 150 लग जाएगी।
हम्म। बिल्कुल, मैं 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 इसको थोड़ा और आगे बढ़ाता हूं। इसी बीएनएस या भारतीय न्याय संहिता का सेक्शन 195 वन है और वो हम पत्रकारों के लिए बहुत चिंतित
या।
जी।
करने वाली बात है। इसमें कहा गया कि अगर आप कोई गलत जानकारी, भ्रामक जानकारी पेश करेंगे जिससे देश की एकता और अखंडता पर असर पड़ेगा तो आपको तीन साल की सजा मिलेगी।
जी।
ठीक है, देश की अखंडता को नुकसान पहुंचेगा तो भाई उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, मगर इस शब्दावली पर गौर कीजिए, भ्रामक जानकारी।
भ्रामक
अब ये
व्यापक,
जानकारी, हाँ।
सरकार फैसला करेगी।
नहीं, और देखिए, हाँ, सबसे मजेदार है कि इसमें सरकार तय करेगी कि भ्रामक जानकारी क्या है।
एग्जैक्टली,
और मैं मिसाल दूंगी कि अभी जो नूह जला दिल्ली के बगल का, इसमें भ्रामक जानकारी क्या है मिलॉर्ड, आप बताइए सरकार महोदय।
हम्म। हाँ हाँ।
भ्रामक जानकारी सुदर्शन टीवी है, भ्रामक जानकारी न्यूज़ क्लिक है, भ्रामक जानकारी न्यूज लॉन्ड्री और अनगिनत संस्थाएं हैं या एएनआई है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
मैं कहूंगी भ्रामक जानकारी कौन दे रहा है, ये
हम्म।
ये कौन तय करेगा?
कौन तय करेगा?
हम्म।
क्योंकि सुदर्शन न्यूज के बंदे को आप गिरफ्तार करते हैं, एएनआई को अपना ट्वीट हटाना पड़ता है अनगिनत मामलों में। तो ये जो माहौल है दरअसल अभिसार कोशिश है लोकतंत्र के खात्मे की।
हम्म।
मेरा साफ मानना है जितने प्रावधान रखे गए और Amit Shah जी ने बहुत जोर शोर से पढ़ा उनको, अगर आप उनको ध्यान से देखिए, लोकतंत्र की बुनियाद है कि इस देश के नागरिक को अपनी चुनी हुई सरकार से सवाल पूछने का अधिकार होना, और इसे आप डिसेंट नहीं कह सकते और इसे आप देशद्रोह नहीं कह सकते।
हम्म। हम्म। मैं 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 यहीं पर यहीं पर ये हाँ।
मेरा ये बिल्कुल मानना है और दुनिया में ये स्थापित नॉर्म है कि हम सरकार से सवाल पूछें, उसे जवाबदेह बनाएं, अकाउंटेबल बनाएं, ये बुनियाद है लोकतंत्र की।
हाँ। और यही यही मौका बन जाता है जिक्र करने का Data Protection Bill का, डिजिटल Data Protection Bill का, जिसमें RTI को कमजोर किया जा रहा है। RTI के दायरे में जो चीजें आती हैं उस दायरे को कम किया जा रहा है साफ तौर पर। यानी कि वो RTI जो पिछले डेढ़ दशक से आम इंसान की ताकत था, उसे इस कदर खत्म किया जा रहा है। यानी कि देखिए, एक बीएनएस काफी नहीं था, भारतीय न्याय संहिता नहीं था, एक और बिल जिस पर स्वीकृति हो गई है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की, वो भी सामने आ गया है। और RTI को देखिए किस तरह से खत्म किया जा रहा है।
देखिए, RTI जब से ये सरकार आई है, RTI को कमजोर करने का सिलसिला तभी शुरू हो गया था।
हम्म हम्म
अनेक उसके कदम उठाए गए थे जिससे RTI को कमजोर किया जा सके, और ये जो है मैं समझता हूं कि बिल्कुल उसका अंतिम शव यात्रा निकालने का ये ये एक तरह से प्रयास है।
हम्म हम्म हम्म
सवाल इस बात का है कि मौजूदा सरकार किस तरह से चीज़ों को थ्योराइज करती है, इसका दार्शनिक आधार क्या है। ये लोकतंत्र को मानते ही नहीं।
हम्म।
इनको इनको लगता है कि प्रजा है, जनता नहीं है, लोक नहीं है।
हम्म।
इनको लगता है कि लोगों का काम केवल कर्तव्य है। जो सरकार में बैठे लोग हैं वो राजा की तरह हैं, वो बताएंगे लोगों को कि उनका कर्तव्य क्या है,
हम्म। हम्म।
हम्म, इसीलिए कर्तव्य पथ है।
अधिकार लोगों का क्या है ये नहीं। अधिकार बनाम कर्तव्य, यानी कर्तव्य पथ तो बन गया, अधिकार पथ नहीं बना।
हाँ।
अधिकार से लोगों को खत्म करना और उनको प्रजा के में कन्वर्ट करना, ये इस सरकार की मौजूदा तंत्र की पूरी की पूरी ये दार्शनिक उनकी एक एक थीसिस है।
हाँ।
और मैं समझता हूं कि यही वो कारण है जिसकी वजह से सारे कानूनों को रिफ्रेम किया जा रहा है।
बिल्कुल। नहीं, और मैं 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 ये भी मैं ये भी कहना चाहता हूं, इस देश की जनता को समझना पड़ेगा जो अमृतकाल के नशे में सराबोर हैं, आपके अधिकारों को खत्म किया जा रहा है, लगातार खत्म किया जा रहा है।
और देखिए अभिसार, सबसे बड़ी बात है कि प्रधानमंत्री जी भ्रष्टाचार खात्मे की बात करते हैं।
हाँ। हम्म।
भ्रष्टाचार खात्मे का सबसे पब, पब्लिक औजार जो है क्या है कि आप राइट टू इंफॉर्मेशन, लोग जानते थे कि भाई हमारी सड़क नहीं बनी, किसने पैसा खाया, सड़क खराब बनी।
बिल्कुल। हाँ।
लेकिन दिक्कत है ना, आप ये समझिए कि अब लोग प्रधानमंत्री जी की डिग्री भी पूछने लग गए, Smriti Irani जी की डिग्री भी पूछने लग गए, जो उनका अधिकार है कि भाई नहीं, उनको लगा, उनको नहीं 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 मैं मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मैं ये कहना चाह रही हूं कि भाई ये तो आप पब्लिक फिगर हैं, आपको हमने चुना है, तो आपकी डिग्री के बारे में, आपकी प्रॉपर्टी के बारे में, आपकी बेटी के बिजनेस के बारे में क्यों नहीं पता होना चाहिए, क्यों नहीं पब्लिक डोमेन में होना चाहिए?
हम्म। यानी ये पर्सनल है एक तरह से, आप सोच रहे हैं ये पर्सनल, कहीं ना कहीं मेरी अपनी खुन्नस है जो मैं निकाल रहा हूं पूरे एक्ट पे। हम्म। हाँ। हम्म।
जब आप क्या क्या <laughs> अब सिली ही सिली चल रहा है, क्या किया जाए?
क्या सिली आर्ग्यूमेंट दे रही हैं आप? <laughs> क्या सिली आर्ग्यूमेंट दे रही हैं आप?
हम तो गोवा के रेस्टोरेंट की बात भी नहीं कर रहे जो स्मृति ईरानी जी की बेटी के नाम पर है।
हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा, मैं यहां पर एक और चीज का जिक्र करना चाहता हूं। Data Protection Bill में पत्रकारों के लिए भी बहुत खतरनाक चीज है, और मैं आप दोनों की टिप्पणी एक एक करके चाहूंगा कि अब पत्रकार को अपना सोर्स सरकार को रिवील करना पड़ेगा। आपने कितने दशक हो गए सर आपको पत्रकारिता में?
चार दशक।
चार दशक। पत्रकार को अपना सोर्स रिवील करना पड़ेगा, यह तो अप्रत्याशित है, आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, और इस Data Protection Bill के जरिए वो किया जा रहा है। Urmilesh जी,
देखिए अभिसार, हमारे देश में प्रेस फ्रीडम के इंडेक्स में हम इतने पुअर हैं कि हमारे पड़ोसी अनेक मुल्क जो हैं हमसे बेहतर स्थिति में आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
ये हालत हमारी है। और ये जो कानून आया है और इसके इसको जब बड़े स्तर पर लागू किया जाएगा पूरे देश में, तो सोचिए कहाँ कहाँ लोगों को खड़ा कर दिया जाएगा।
हम्म।
पहले अदालतों में पत्रकार खड़ा होकर बड़े बड़े जजों के सामने कहता था कि जनाब हम अपना अपना सोर्स डिस्क्लोज नहीं करेंगे।
हम्म।
अब तो आप नहीं करेंगे तो आप जेल में होंगे, ये हाल है।
हम्म।
तो मैं समझता हूं कि वो हर काम किए जा, वैसे भी आज देखिए पत्रकारिता की स्थिति क्या है, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसमें पत्रकारिता का कोई मतलब नहीं रह गया है।
हम्म। हाँ, हाँ।
इसको अन्यथा न लें लोग मेन स्ट्रीम में जो काम कर रहे हैं।
ठीक है। हाँ।
मुझे एक लड़ नौजवान जो लोग हैं वो बताते हैं जो अच्छी तनख्वाहों पर टेलीविज़न में काम कर रहे हैं कि उनको अगर अपने प्रदेश में सरकारी अध्यापक की नौकरी मिल जाए तो फौरन टीवी भाग जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
एक जमाना था कि टीवी और अखबार में लोग आते थे अध्यापकी छोड़कर लेक्चरशिप छोड़कर मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो यूनिवर्सिटी और कॉलेज में लेक्चरशिप पाए और वो हम लोगों के दौर में आ करके काम करने लगे।
हम्म।
बैंक के राजभाषा अधिकारी
ठीक है ठीक है।
देखिए जी जी
राजभाषा अधिकारी वो छोड़कर पत्रकारिता में आते थे।
हाँ हाँ। हम्म।
पत्रकारिता का आकर्षण आज क्या रह गया है?
हम्म।
क्या रह गया है?
बिल्कुल।
सिवाय पैसा और कमाने और पेट
हम्म।
और
चलाने के अलावा क्या
हाँ।
अभिसार देखिए इसी में एक और जो बहुत अहम बात है जो ये बता रहा है कि इतना मीडिया उनके पास है।
है?
मतलब जो
हम्म।
और इसके बावजूद
कॉरपोरेट मीडिया है जो जिसको आप टीवी पुरम कहिए गोदी मीडिया कहिए कुछ भी कहिए मैं कहती हूँ कॉरपोरेट मीडिया वो सब उनकी पास बैठा हुआ है जिसे आप पापा की परियाँ कहते हैं अन, अनेक अनेक शब्द हैं।
हम्म। हम्म हम्म
और कुछ मीडिया है जो बाहर है लेकिन दरअसल दिक्कत यह है अभिसार कि मोदी जी को सच से डर लगता है।
हम्म।
और सच छोटा सा भी हो लेकिन उसकी गूंज बहुत दूर तक जा रही है।
हम्म।
ये उन्हें बार बार लग रहा है चाहे वो शाहीन बाग का आंदोलन हो किसान आंदोलन हो उस उनको लगता है कि ये सच जो बाहर जा रहा है और सोर्स का खुलासा करना यानी भारत से इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म का खात्मा होना।
ठीक है। बिल्कुल या किसान आंदोलन ठीक हाँ।
हमें पता नहीं चलेगा कि तीन कृषि बिल आ, किसी और व्यक्ति जिसका कृषि से कुछ लेना देना नहीं है जो रिपोर्टर्स कलेक्टिव की स्टोरी है ऐसी स्टोरियाँ करना भी मुश्किल हो जाएगा।
हम्म हम्म। हाँ। और मैं मैं एक और चीज यहाँ जोड़ देता हूँ, हम जो यहाँ चर्चा कर रहे हैं उसी की पृष्ठभूमि में एक बहुत दिलचस्प बयान आया है विवेक देबरॉय का, जो एक अर्थशास्त्री हैं, इस सरकार के परम समर्थक हैं। उन्होंने ये कह दिया है कि अब वक्त आ गया है संविधान को बदल देने का। वो ये भी कहते हैं कि ये जो संविधान है वो इसमें अंग्रेजों की गुलामी की मानसिकता कहीं ना कहीं झलकती है। ये तो आरएसएस का एक पुराना सपना रहा है ना Urmilesh जी, संविधान को बदल देना। मगर सवाल ये कि जो आप बदलेंगे उस पैनल में तो कौन लोग रहेंगे हम भी जानते हैं।
देखिए पहली बात तो यह है कि भारत का संविधान बार बार इसको कहा जाता है कि इस पर ब्रिटिश संविधान की छाया है इस पर अमुक संविधान की छाया है लेकिन अनेक देश ऐसे दुनिया के हैं जहाँ संविधान ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
अगर देखा जाए इतना ऑर्गेनाइज जो हमारा संविधान है इतना जो व्यवस्थित ढंग से लिखा गया संविधान है वो भारत के लोगों की पहल पर है।
हम्म।
ये ठीक है कि दुनिया के अनेक संविधानों से हमने काफ़ी कुछ लिया है इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। ठीक है।
लेकिन ये मेहनत करके भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान जो लोग इमर्ज किए उनके उनकी कोशिशों का परिणाम है।
हाँ। हाँ।
अब इसमें ठीक है कि आपको लगता है कि कुछ एक पहलू ऐसे हो सकते हैं लेकिन who will decide who will decide
हाँ। नहीं नहीं, एक और चीज, हाँ वही एक और चीज, ये संविधान तो इवॉल्व होता रहा है ना,
नहीं नहीं एक चीज़ मुझे लगता है।
जी हाँ।
जी।
आप खुद ये बात बोल रहे हैं।
बिल्कुल।
नहीं और मैं मैं ये कहना
हाँ।
और प्रियम्बल जो हिंदुस्तान भारत के संविधान का है ये इसकी बुनियाद है।
चाहूँगी कि जी।
हाँ।
असल में जो जिन लोगों का आप नाम ले रहे हैं उनकी सबसे बड़ी मुश्किल है इसका प्रियम्बल।
हाँ। हम्म।
इसका इसका इसकी जो शुरुआती जो मूल मौलिक अधिकार की जो धाराएँ हैं वो सबसे बड़ी समस्या है उसी को ये मिटा देना चाहते हैं
ठीक है। हम्म। हाँ
देखिए देखिए मैं
और
और
एक बात सही
इसीलिए
हाँ ठीक है।
एक बात बिल्कुल साफ़ कहूँगी कि अब जो है ये पर्दा भी नहीं रखना चाहते हैं।
इसीलिए वो ये चाहते हैं कर रहे हैं।
हम सब जानते हैं कि संगोल स्थापित किया गया।
हम्म।
नई पार्लियामेंट बनी नई पार्लियामेंट की जो पूरी की पूरी प्रस्तावना और जो पूजा पाठ हुआ जिस तरह से एक पूरा मनुस्मृति वाला ब्राह्मणवाद वहाँ घुसाया गया उसके बाद से आप देखिए कि पूरे देश में कोशिश ये है कि मनुस्मृति का ही संविधान लागू किया जाए और दरअसल ये पूरी पेशकश बाबा साहब भीमराव अंबेडकर और पूरी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, जिसमें ये भूल जाते हैं कि इनके भी कुछ नुमाइंदे थे जो बहस कर रहे थे वहाँ पर, जिनसे बहस के बाद जीत के ये संविधान आया, जिसने अनाउंस किया कि हम सब बराबर हैं, छुआछूत नहीं है, कोई अनटचेबिलिटी फॉलो नहीं कर सकता, मर्द और औरत बराबर है, मर्द और औरत बराबर है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
मोदी जी वाकई आपको जो फॉलो कर रहे हैं लोग, आपके जो विचारक हैं, उनके लिए बहुत मुश्किल की बात है कि मर्द और औरत बराबर हैं, दलित गैर दलित बराबर हैं और धर्म के आधार पर आप विभेद नहीं कर सकते।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो दरअसल ये एक मनुस्मृति को वापस लाने की कोशिश है।
ठीक है। बहुत त्वरित दस सेकंड की प्रतिक्रिया मुझे अगले विषय की तरफ़
और देखिए और देखिए अभी भारत के जो बड़े नेता हैं, बड़े पदों पर बैठे, वो भले संविधान बदलने की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश है कि ऐसे लोगों से बुलवाया जाए और फिर उसको गवर्नमेंट की राय के रूप में सामने लाया जाए।
हम्म। बिल्कुल। ये ये एक टूल किट है जो <laughs> प्रचलन में आ गया है। चलिए अब दूसरे मुद्दे का रुख करते हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस पूरे हफ़्ते में देश ने दो बार सुना। लाल किले के प्राचीर से आते हैं वो और उस भाषण में वो बगैर नाम लिए Congress पर हमला बोलते हैं। न सिर्फ़ वो किया जाता है, बल्कि आपने देखा होगा सरकारी फ़ंक्शंस में वो विपक्ष पर हमला बोल रहे हैं। लाल किले के प्राचीर से प्रधानमंत्री ने एक नहीं सात बार अपना खुद का नाम लिया। आप जबकि उस मंच पर खड़े हैं तो आप देश के प्रधानमंत्री हैं, मगर बार बार खुद को बता रहे थे, बस ये कहना रह गया था कि आएगा तो मोदी ही। हम्म और फिर हमने संसद में देखा मणिपुर को लेकर जो संवेदनहीनता हमें उनके लहजे में दिखाई दी। क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा के साथ।
अभी सर एक बात बिल्कुल साफ हो गई लाल किले के प्रचार से कि प्रधानमंत्री जी 2024 की चुनावी रैली को एड्रेस कर रहे थे। वे दरअसल प्रधानमंत्री नहीं, भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक के तौर पे मौजूद थे और वे भूल गए थे कि इस लाल किले से एक प्रधानमंत्री को अपने देश के निवासियों को एड्रेस करना है। और बिल्कुल यही तस्वीर, बिल्कुल यही तस्वीर पार्लियामेंट के भीतर दिखाई दी जब वो प्रवेश कर रहे हैं और उनके लोग मोदी मोदी चिल्ला रहे हैं। शर्मनाक पहल था पूरा का पूरा ये डेवलपमेंट। Abhisar, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi की असुरक्षा बता रही है, क्योंकि चुनावों को एक साल से कम का वक्त रह गया है। तमाम जगहों से विपक्ष को घेरना, मगर अपने भाषण के ज़रिए उनका डर, उनकी असुरक्षा भी यहाँ पर साफ़ तौर पर दिखाई दे रही है। क्या है इस मुद्दे का पंच? बताएँ Urmilesh जी।
देखिए जो दोनों स्पीच की आपने चर्चा की, अगर देखा जाए तो व्यक्ति केंद्रित है और जितनी बातें इसमें कही गई, जैसे परिवारवाद, तुष्टिकरण और इसके अलावा ये कहा गया कि भ्रष्टाचार, इन तीनों को अगर आप देखें तो आप पाएँगे कि उस पर मौजूदा सरकार बिल्कुल उस पर चस्पा हो रहा है। ये सारा का सारा तुष्टिकरण भी कारपोरेट का और नफरती गिरोह का जिस तरह इस देश में हो रहा है, कुलीन तंत्र का हो रहा है, वो भी तुष्टिकरण है और भयानक तुष्टिकरण है।
भाषा, आपने लाल किले का उनका भाषण सुना होगा। प्रधानमंत्री कह रहे थे कि भाई जिन योजनाओं का शिलान्यास मैंने किया, उद्घाटन भी मैं ही करूँगा। फिर पीछे वो नारे लगने लगते हैं, मोदी मोदी मोदी। प्रधानमंत्री एक लाल किले के मंच से खड़े होकर खुद को संबोधित कर रहे थे कि मोदी ऐसा करेगा। मेरे ख्याल से बस वो रह गया था उनको ये कहना कि आएगा तो मोदी। आजाद भारत के इतिहास में कम से कम मैंने तो 80 के दशक से सुना है प्रधानमंत्रियों को, इंदिरा गांधी को भी सुना है, मनमोहन सिंह को भी सुना है, अटल जी को भी सुना है, तो इन तमाम लोगों को मैंने सुना है। मगर ये जो भाषण था, इतना आत्ममुग्ध लहजा मैंने आज तक नहीं देखा।
हाँ, पहले प्रधानमंत्री मोदी जी के पास बहुत सी चीजें हैं जो पहली पहली बार भारतीय लोकतंत्र में हुई हैं, देश और दुनिया ने देखा है। और शायद उसी क्रम में अभिसार देखिए, ऐसे ठोक के कहना ये मोदी की गारंटी है, ये मोदी की गारंटी है, और ये बताना कि पिछले 75 आप लाल किले के प्राचीर पर खड़े थे मोदी जी, आपको ये याद रखना था कि यहाँ तक पहुँचने के लिए देश ने एक बहुत लंबी यात्रा तय की है, 75 साल खर्च किए हैं, तो आप भूल ही गए, आपने बताया कि कुछ नहीं हुआ, सिर्फ पिछले 10 सालों में इतना डेवलपमेंट हुआ है और वही डेवलपमेंट के बारे में।
हम्म। हम्म।
और दिक्कत ये थी कि वो क्योंकि चुनावी मूड में थे अभिसार, वो एक भी घोषणा, एक भी समस्या के बारे में बात करने के बजाय वे लगातार अपनी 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 उपलब्धियाँ, मैं कह रही हूँ सरकार की भी नहीं, यहाँ पे सरकार से भी सिमट कर वो स्वयं पर आ गए।
हम्म। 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 हाँ।
क्योंकि जैसे ही आप अपने को बोलते हैं कि मोदी की गारंटी है, मोदी ने ये किया, और मैं आपकी बात से इत्तेफाक नहीं रखती अभिसार, उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि अगले साल भी वो झंडा फहराएँगे।
स्वयं पर आ गए। हम्म। हम्म।
मतलब इसमें उन्होंने कोई शर्म लिहाज नहीं रखा, उन्होंने खुद ही कह दिया कि अगले साल भी आ, वही आ रहे हैं, वही झंडा फहरा रहे हैं, और तमाम योजनाओं के बारे में तो आपने जिक्र किया ही।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। Urmilesh जी, तीन शब्दों का उन्होंने जिक्र किया, परिवारवाद, तुष्टिकरण और भ्रष्टाचार।
भ्रष्टाचार।
देखिए, परिवारवाद उनके सामने अनुराग ठाकुर बैठे हुए थे, उनके सामने Amit Shah थे, जिनके बेटे बीसीसीआई के सबसे ताकतवर व्यक्ति हैं। उनकी पूरी सरकार में ढेरों ऐसे नाम हैं जहाँ भारतीय जनता पार्टी के नेता, उनके बच्चे, उनके भतीजे, भांजे, चचा, कोई ना कोई बैठा हुआ है।
कोई स्टेट नहीं है, मैंने गिना है एक बार, कोई स्टेट नहीं है जहाँ परिवारवाद BJP में नहीं है।
हाँ, कोई कोई भी स्टेट, हाँ।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि दूसरी पार्टियों में नहीं है, अगर लेफ्ट को छोड़ दिया जाए और कुछ एक और छोटे मोटे ग्रुप्स होंगे तो आपको हर जगह आपको मिलेगा परिवारवाद और इसमें भले लेफ़्ट बहुत कमज़ोर हो इस देश में, केवल एक एक राज्य में शासन उसका आज हो।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
आई मीन अगर देखा जाए तो तीन चार और स्टेट हैं जहाँ उनकी स्थिति ठीक ठाक है, लेकिन यही एक पार्टी है।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि लेफ़्ट में सारे गुण हैं, बहुत सारे अवगुण भी हो सकते हैं, लेकिन ये परिवारवाद वाला मामला उनमें नहीं है।
हम्म। हम्म।
अदरवाइज़ इस देश की कोई पार्टी ये नहीं कह सकती विद फ्यू एक्सेप्शन कि जो परिवारवाद के शिकार नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। भा, भाषा प्रधानमंत्री ने तुष्टिकरण का ज़िक्र किया।
जी। जी।
क्या आप इसे वो अंग्रेज़ी में एक शब्द होता है डॉग विसल क्या आप इसे मुसलमानों को लेकर एक किस्म का डॉग विसल देखते हैं? क्योंकि जब आप तुष्टिकरण की बात कर रहे हैं तो हमारे सामने नूह हरियाणा की कितनी तस्वीरें हैं जहाँ पुलिस जो है नफरती गिरोहों के साथ चल रही है। हमने दिल्ली दंगों के दौरान देखा किस तरह से पुलिस लगभग संचालित कर रही थी एक भीड़ को।
जी। और हमारे पास और हमारे पास सुलगता जलता मणिपुर है।
तो अब जब आप तुष्टिकरण की बात करते हैं तो यह भी तो पहलू है। हम्म।
और मुझे लगता है ये जब तुष्टीकरण शब्द उन्होंने बोला, तब ये भारतीय लोकतंत्र के लिए सबसे निम्न स्तर था किसी भी प्रधानमंत्री का बोलना, क्योंकि वो उस समय कह रहे हैं जब मुसलमानों को, ईसाइयों को, माइनॉरिटी को निशाने पे लिया जा रहा है और निशाने पर मोदी जी आपकी पुलिस के संरक्षण में लिया जा रहा है, ये कोई और नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
यानी आप दे रहे हैं इशारा कि आप जो नफरती ब्रिगेड इस समय पूरी तरह से खुली हुई है, खुला मैदान उनके लिए, कहीं पर हथियारों को लेकर लोग चल रहे हैं, कहीं पर लोग खुलेआम भाषण दे रहे हैं, कत्लेआम की बात हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दरअसल मोदी जी का ये भाषण उन तमाम लोगों को और उत्साहित करने वाला था कि मोदी जी बतौर प्रधानमंत्री लाल किले के प्राचीर से कह रहे हैं कि तुष्टिकरण नहीं चलेगा, यानी मुसलमानों के पक्ष में सरकार नहीं खड़ी होगी।
हम्म।
तकरीबन इसका ऐलान था, जो बहुत चिंताजनक है।
हम्म। Urmilesh जी, एक और जो यहाँ पर हमने देखा वो था प्रधानमंत्री का संसद में दिया गया भाषण। आप डेढ़ घंटे तक आपका मणिपुर का आप ज़िक्र नहीं करते हैं और उस डेढ़ घंटे तक आप हँसी ठट्ठा कर रहे होते हैं। हम जानते हैं वो अविश्वास प्रस्ताव क्यों बुलाया गया था, वो ट्रिगर था मणिपुर, वो दर्द था मणिपुर का। आप लगातार तंज कसते रहे, हँसते रहे और जब आपने ज़िक्र किया तब जब विपक्ष बाहर चला गया हताश
चला गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
होकर, और फिर भी आप जो है हवाला दे रहे कि भाई अमित भाई ने बोल दिया, ये बोल दिया। मैं आपको नहीं लगता है कि मणिपुर जैसे मुद्दे पर जो एक हीलिंग टच की ज़रूरत थी प्रधानमंत्री की, वो न सिर्फ़ नदारत थी बल्कि एक एक किस्म का जिसे कहते हैं ना एक हॉस्टाइल रवैया देखा मैंने।
दस मतलब दो घंटे के से अधिक भाषण में दस मिनट से भी कम बोले मणिपुर पर।
हम्म
देखिए, पहली बात तो कि जो अविश्वास प्रस्ताव था वो मणिपुर सेंट्रिक था, इसमें तो कोई दो राय नहीं, उसी मुद्दे पर आया था।
हम्म हाँ हाँ हाँ।
नियम यही होता है किसी भी अविश्वास प्रस्ताव का या कार्यस्थगन प्रस्ताव का भी, दोनों में होता है कि जिस विषय को लेकर वो पेश किया जा रहा है उसी पर बात केंद्रित की जाए।
हम्म हम्म
आगे पीछे थोड़ा बहुत जोड़ भले घटा लें, लेकिन ये नहीं है कि आप सब कुछ बोलते रहिए और उस विषय पर ना बोलिए, ऐसा बिल्कुल नहीं होता रहा है।
हम्म।
और मैंने भारतीय जनता पार्टी के अन्य प्रधानमंत्री को भी देखा है, वाजपेयी जी को भी देखा है, उन्होंने भी कभी ऐसा नहीं किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो मूल मुद्दा है उस पर जरूर बात करते थे, उस समय भी, उस दौर में भी।
हम्म।
आडवाणी जी को भी देखा है।
हम्म।
ये पहली दफा इस तरह का हो रहा है कि जो विषय है उस पर ना बोलकर आप इलेक्शन रैली की तरह पूरे पार्लियामेंट को बना लीजिए,
नहीं, कितनी बार नारे लगवाए?
नहीं,
नारे लगे।
नहीं, मैं आपसे जानना चाहता हूँ Urmilesh जी, हमने कम से कम मैं, हाँ, मैंने लेट नाइंटीज से, मैंने लेट नाइंटीज से, मैंने 1996 से लोकसभा में लगभग तमाम प्रधानमंत्री को सुना है।
अब मैं जब वो घुसे तब मोदी मोदी लोग कर रहे थे, मतलब ये क्या शर्मनाक स्थिति थी।
एक भी ऐसा प्रधानमंत्री नहीं है जिसे मैंने लाइव देखा हो। मैंने आज तक किसी प्रधानमंत्री को इस तरह से नारेबाजी करते हुए नहीं देखा।
नहीं, देखिए देखिए आमतौर पे अगर कभी किसी ने, मैंने तो ये भी देखा है अनेक प्रधानमंत्रियों को, अनेक प्रधानमंत्रियों को देखा है कि अगर शोर शराबा ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से हो रहा है अपोजिशन के खिलाफ, तो प्रधानमंत्री की एक उंगली घूमती थी तो खामोश हो जाती थी सारी ट्रेजरी बेंच।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज क्या स्थिति है, सड़क और संसद अगर दोनों को आप एक जैसा कर देंगे तो देश में सभ्यतागत मूल्य नहीं बचेंगे।
हम्म।
इस देश में लोग प्रधानमंत्री को देखकर, अपने बड़े मंत्रियों को देखकर सीखते हैं कि कैसे शालीन रहा जाए, कैसे राजनीतिक विमर्श हो।
हम्म। हम्म।
अगर राजनीतिक विमर्श की पूरी को पूरी जो का लेवल जो है आप सड़क छाप कर देंगे तो मैं समझता हूं कि ये संस्थाओं का अपमान है और इससे हमारी लोकतंत्र, हमारी डेमोक्रेसी कमजोर होती है।
बिल्कुल।
अभी स्थितियां जो दिखाई दे रही हैं कि हमारे जो टॉप लीडर्स हैं वो सड़क पर जिस तरह से आपस में लोग गुत्तम गुत्ती करते हैं, झगड़ा करते हैं, वैसा वो बात, वैसी बात कर रहे हैं और ये लोकतंत्र के लिए अच्छी बात नहीं है।
हम्म। हम्म। अच्छा भाषा, एक और मुद्दा जो कि हास्यास्पद भी था और एक किस्म की विडंबना थी, वो था महिला सम्मान पर। महिला सम्मान पर प्रधानमंत्री ने लाल किले के प्राचीर से भी कहा और लगातार महिला सम्मान की बात कर रहे थे, मगर हम जानते हैं हमारी महिला पहलवान, हम जानते हैं मणिपुर को लेकर आपका रवैया, आप महिला लखपतियों की बात कर रहे हैं, मगर वो लखपति तो बहुत दूर की बात है, वो अपनी अस्मिता की लड़ाई लड़ रही है अलग-अलग जगहों पर, उत्तर प्रदेश से लेकर मणिपुर तक।
जी। जी, और आप देखिए कि ये भी क्या विडंबना है कि जब सदन के भीतर महिला सम्मान की बात हो रही थी तब चेहरा दो बार बृजभूषण शरण सिंह पर भी गया, क्योंकि वो भी ताली बजा रहे थे।
हम्म, हम्म,
तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी विडंबना है, इतनी बड़ी विडंबना है कि जब मणिपुर पर बहस हो रही थी सदन के भीतर, अभिसार आप सोचिए कि तमाम जो महिला भाजपा सांसद हैं, जो तमाम नेता हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, उन्होंने एक शब्द सांत्वना का नहीं दिया, एक शब्द ये नहीं दिया कि हम जाएंगे मणिपुर की महिलाओं से बात करने के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
तमाम जगह वो पहुंच जाती हैं, तमाम जगह वो बोलती हैं,
नहीं, उल्टा ताना दिया गया कि जो लोग गए दंगे उनकी वजह से हुए, शुरू से नैरेटिव चलाया जा रहा था।
उनकी वजह से हुई। और दूसरी बात नहीं, और देखिए दूसरी दूसरी तरफ मैं यहाँ आपने क्योंकि जिक्र किया है, इसी सत्र में जिस तरह से Rahul Gandhi को निशाने पे लिया गया फ्लाइंग किस के मामले में कहा गया और बताया गया मिसोजेनिस्ट, मुझे इतनी शर्म आ रही थी सोच के, क्योंकि सब तो बाद में पता चल गया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था
हम्म, हम्म। हम्म।
और माफ़ी नहीं मांगी गई
और माफी नहीं मांगी
हाँ।
उस मामले में।
और ये नहीं कहा गया, वो बोलते हुए भी नहीं कहा गया कि महिला पहलवान वो बोल दें, क्यों महिला पहलवान का जो आरोपी है वो आपके ठीक पीछे बैठा हुआ था Smriti Irani जी, लेकिन आपने उनका उल्लेख नहीं किया कि न्याय मिलना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल। हाँ।
तो ये जो एक आयरनी है कि आप ना तो हिंदू महिलाओं के पक्ष में खड़े होते हैं, ना तमाम देश की महिलाओं के पक्ष में खड़े होते हैं, और प्रधानमंत्री जी ने लाल किले से जो भी बोला, मणिपुर तो गायब ही हो गया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का, क्योंकि इसी हफ़्ते मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि सरकारी संस्था CAG ने Modi सरकार में भ्रष्टाचार को लेकर जो है वो कई चीज़ें सार्वजनिक की। मैं आपको बतलाना चाहूँगा, CAG की ऑडिट रिपोर्ट में, रिपोर्ट के आधार पर पेंशन योजना के फंड में हेराफेरी का दावा किया गया। उसके अलावा Ayushman bharat योजना की खामियाँ सामने उभर कर आई कि किस तरह से साढ़े तीन हज़ार लोगों का इलाज हो गया, उसमें सात करोड़ रुपया खर्च हो गया, मगर वो लोग थे ही नहीं। हाँ, और उसके बाद अयोध्या डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में अनियमितताएँ सामने आई। यानी कि प्रधानमंत्री का जो नारा है ना, ना खाऊँगा ना खाने दूँगा, वो फुस हो गया। क्या है इस मुद्दे का पंच? भाषा।
देखिए अभिसार, जो CAG की रिपोर्ट है उससे यह पता चलता है कि भ्रष्टाचार का लेवल क्या है और प्रधानमंत्री की जो ब्रांड योजना है, आयुष्मान योजना से लेकर तमाम सड़कों के बारे में, टोल के बारे में और अयोध्या के बारे में भी जिस तरह का खुलासा हुआ है भ्रष्टाचार का, ये मेरा मानना है टिप ऑफ द आइसबर्ग है। यानी नीचे कितना बड़ा पैमाने पर भ्रष्टाचार और घोटाला हो रहा होगा, इसकी जांच कब होगी? लेकिन कम से कम प्रधानमंत्री जी इस पर भी एक शब्द तो बोलिए, ताकि देश जाने कि आप भ्रष्टाचार मुक्त भारत कब बना रहे हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री का वो जो नारा था, ना खाऊँगा ना खाने दूँगा, वो पूरी तरह से उड़नछू हो गया है। और यही नहीं, प्रधानमंत्री बार बार कहते थे कि वो भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी है। माफ कीजिएगा प्रधानमंत्री, भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी नहीं, मगर जब भी ऐसे मामले सामने आएँगे, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी सरकार इन मामलों को छुपाने की गारंटी है। Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, मैं समझता हूँ कि भ्रष्टाचार एक शिगुफा हमेशा रहा है भारतीय राजनीति में, शुरू से लेकर अब तक हम देख रहे हैं। ये सिस्टम की समस्या है, ये व्यक्ति की समस्या नहीं है। और इसीलिए मेरा मानना है कि CAG जैसी संस्थाएँ हैं या अन्य जो संस्थाएँ हैं, उनकी आज़ादी बहुत ज़रूरी है, उनकी ऑटोनॉमी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि तंत्र के अंदर की समस्याएँ सामने आएँ और उनका कोर्स करेक्शन तय किया जाए।
भाषा सोचिए, CAG के प्रमुख है Girish Chandra Murmu, वो शख्स जो प्रधानमंत्री के सबसे करीबी अधिकारियों में रहे हैं, यानी कि 2002 से उन पर गंभीर आरोप भी लगे हैं।
जी।
इनके प्रमुख रहते हुए ये तीन योजनाएँ सामने आ गई। सोचिए क्या क्या नहीं छुपाया गया होगा।
जी, इसीलिए मैंने कहा कि ये टिप ऑफ द आइसबर्ग है, कितना नीचे चल रहा होगा, क्योंकि देखिए अयोध्या डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के बारे में उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि इसमें जो ठेकेदारों को ठेका दिया गया है उसमें कुछ अनियमितताएं हैं,
अनड्यू
हम्म
अनड्यू प्रेफरेंसेस दिए गए हैं। लेकिन सबसे बड़ी चीज अभिसार, भ्रष्टाचार इतने बड़े पैमाने पर है कि प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना, जिसकी वो भोपाल में चर्चा करते हैं, लाल किले से प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि हमने गरीब को स्वास्थ्य सेवा दी, उसमें इतने बड़े पैमाने पर घोटाला है।
हम्म हम्म
सात लाख से अधिक नंबर, अधिक लाभार्थी सिर्फ एक
एक ही नंबर।
एक ही नंबर पे।
नंबर पर हैं, तीन लाख एक नंबर पर, और अनगिनत मृतकों को।
हम्म
और इस भ्रष्टाचार में मध्य प्रदेश जिस तरह का गढ़ है, क्योंकि मध्य प्रदेश की जो डिटेल्स मैंने देखे हैं वहां तो अनगिनत मरे हुए लोगों को पैसा दिया गया है।
हाँ। हम्म
प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, जो हम पहले भी कह रहे थे प्रधानमंत्री आयुष्मान योजना में जिस तरह से निजी अस्पतालों को लिया गया था नेटवर्क में, वो भ्रष्टाचार का गढ़ होगा।
जी।
ये असली जांच हो तो पता नहीं कितनी चीजें बाहर निकलेंगी।
हम्म बिल्कुल। Urmilesh जी Urmilesh जी, ये कहीं ना कहीं अजीबो-गरीब अमृतकाल है। इन तमाम मुद्दों पर मध्य प्रदेश सरकार को कटघरे में रखना चाहिए था और ऑफ कोर्स केंद्र सरकार को तो है, मगर देखिए कहीं कोई चर्चा नहीं है, एक इतनी सी भी सुगबुगाहट नहीं है इसको लेकर। डिजिटल प्लेटफॉर्म को छोड़ दिया जाए, मुख्यधारा की मीडिया में तो इस पर चर्चा ही नहीं, जबकि आप जानते हैं कि 2014 से पहले विनोद राय जो कि प्रमुख हुआ करते थे CAG के 2008 से 2013 के बीच, वो तो ड्राफ्ट रिपोर्ट लीक कर दिया करते थे पत्रकारों
या।
टू टू जी कवर स्टोरीज
को,
देखिए
होती थी हमारी,
है ना? और उनमें से एक भी मामला साबित नहीं हुआ है।
साबित नहीं हुआ।
और यहां देखिए कोई चर्चा नहीं साहब।
देखिए ऐसा है कि इस सरकार में यही हो रहा, आज से नहीं, जब से सरकार है तब से आप देख रहे हैं कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, शुरू में जो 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 कुछ अंग्रेजी अखबार थे वो आमतौर पे करते थे, अभी भी कर रहे हैं थोड़े बहुत, ऐसा नहीं नहीं कर रहे हैं, कुछ साहस कर रहे हैं अभी भी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन जो टेलीविज़न है, जो इस देश में लोगों के मानस का निर्माण करता है, उनके अंदर बताता है कि क्या सही है क्या गलत है, दूर दराज तक, वो बिल्कुल ऐसी बहस करने को तैयार नहीं है।
हाँ। हम्म
और एक बात, Ayushman bharat योजना जब शुरू की गई थी, मुझे आज तक याद है कि लोगों ने कहा कि अब भारत में कोई गरीब दवा के बगैर नहीं मरेगा, दवा जरूर होगी, ठीक है मरना जीना तो भगवान के हाथ में है, ऐसा लोग बोलते थे, लेकिन दवा सबको मिलेगी।
हम्म हम्म
उस वक्त भी हम जैसे लोग कहते थे कि देखिए इस तरह की योजनाएं corruption में डूबेंगी, ऐसी योजनाएं बेनिफिट नहीं देंगी लोगों को, बेहतर यही होगा कि अस्पतालों को सुदृढ़ कीजिए, पब्लिक जो फंडिंग है हेल्थ केयर पर बढ़ाइए।
हम्म हम्म
आप जानिए कि जीडीपी का हमारा हार्डली 2.5 परसेंट टू परसेंट के आसपास खर्च हो रहा है, ऐसा सरकार दावा करती है। तीन परसेंट का क्लेम था इनका कि हम करेंगे तीन, साढ़े तीन परसेंट, जबकि दुनिया के जितने विकासशील देशों में बेहतर स्थिति में देश हैं, बेहतर स्थिति वाले, वो छह परसेंट खर्च कर
हम्म। ठीक है ठीक है ठीक है।
मैं एक
हम्म
रहे हैं। तो हालत ये India की है।
चीज एक चीज CAG रिपोर्ट के बारे में और कहना चाहूँगी ताकि दर्शकों को भी पहुँचे, बार बार बोलना जरूरी है। dwarka express way में अभिसार
हम्म
ढाई सौ करोड़, ढाई
एक किलोमीटर 18 करोड़ में बनना था, एक किलोमीटर 18 करोड़ में बनना था, वो बन रहा है 250
हम्म
पचास करोड़,
करोड़ में।
हम्म।
अचरज।
आप सोचिए कि इस लेवल का भ्रष्टाचार, 18 और दो
नहीं, इतने बड़े आंकड़े हैं, इतने बड़े आंकड़े हैं और कोई आउटरीच नहीं है।
लेकिन टेलीविज़न पर कोई बहस
दो सौ पचास करोड़,
हाँ हाँ
नहीं है, यही बात है ना।
मतलब इस पे तो हंगामा मच जाना चाहिए था कि किसने खाए हमारे आपके पैसे।
हाँ। मैं मैं अंत में यही बताना चाहता हूँ, आज की तारीख में कुछ गोदी मीडिया है जिन्होंने अपनी पत्रकारिता उन्हीं CAG की रिपोर्ट्स पर बनाई थी। आज वो बेहुदा बेशर्म पूरी तरह से खामोश हैं। पता नहीं इनको रात को नींद भी कैसे आती होगी। बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और Urmilesh आप दोनों का। India ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।